हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का डाउट नेट की पाठशाला में। मैं हूँ रुचि कटियार और हम पढ़ रहे हैं क्लास नाइन की विज्ञान के अंतर्गत भौतिक विज्ञान। भौतिक विज्ञान का चैप्टर नंबर टू हम कंप्लीट कर रहे हैं, बल तथा गति के नियम। और बच्चों आज है lecture नंबर सेवन और आज ये थ्योरी का लास्ट लेक्चर है। इसके बाद हम सीधे क्वेश्चंस प्रैक्टिस करने वाले हैं। तो आज का जो लेक्चर है वो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि बच्चों आज की क्लास में हम सीखने वाले हैं संवेग संरक्षण का नियम। तो बच्चों अभी तक हम न्यूटन के प्रथम नियम, न्यूटन के द्वितीय नियम, न्यूटन के तृतीय नियम के बारे में सीख चुके हैं। हमें पता है कि यार F बराबर एम ए कहाँ से आ रहा है, जड़त्व क्या होता है, ये सारी चीजें हम देख चुके हैं, संवेग क्या होता है, ये सब हम सीख चुके हैं। अब बारी है संवेग संरक्षण के नियम को समझने की। अच्छा बच्चों, हम लोगों ने न्यूटन का तृतीय नियम पढ़ा था, जिसे हम बोलते हैं क्रिया प्रतिक्रिया का नियम। क्या बोलते हैं? क्रिया प्रतिक्रिया का नियम कहते हैं। और इस नियम में हमने क्या देखा था? इस नियम में हमने देखा कि यदि कोई एक वस्तु दूसरी वस्तु पर बल लगाती है तो दूसरी वस्तु भी पहली वस्तु पर उतना ही बल लगाती है। यानी कि अगर कोई एक वस्तु दूसरी वस्तु पर बल लगा रही होगी तो दूसरी वस्तु भी पहली वस्तु पर उतना ही बल लगाएगी, लेकिन विपरीत दिशा में लगा रही होगी। ठीक है, तो ये हम देख चुके थे, क्रिया प्रतिक्रिया के नियम सीख चुके थे। अच्छा, हमने बच्चों एक चीज सीखी थी कि यार जब अगर हम बंदूक से गोली फायर कर रहे हैं तो हमें कोई एक झटका सा महसूस हो रहा है। ठीक है बच्चों, ये भी हमने देखा था, क्रिया प्रतिक्रिया नियम पर ही आधारित था। तो अगर क्रिया प्रतिक्रिया नियम जो है न्यूटन का तृतीय नियम है, तो ये संवेग संरक्षण का नियम क्या है? तो बच्चों संवेग संरक्षण का जो नियम है वो ये कहता है कि यदि किसी वस्तु पर, यदि किसी वस्तु पर या फिर कोई निकाय, मान लो, निकाय मतलब कोई सिस्टम, ठीक है, जैसे कि मान लीजिए मैं हूं या फिर मेरे बगल में कोई एक और इंसान है और हम एक दूसरे को धक्का दे रहे हैं, या फिर मान लो मैं बोर्ड को धक्का दे रही हूँ, अगर हम पर कोई बाहरी बल कार्य ना कर रहा हो, यानी कि हम केवल आपस में ही एक दूसरे को बल लगा रहे हों, तो फिर जो संवेग है ना वो संरक्षित रहता है। संरक्षित मतलब बेटा कांस्टेंट रहता है, संवेग बदलता नहीं है, चेंज नहीं होता है। अब आप कहोगे मैडम कैसे, आप कहोगे मैडम कैसे? तो बच्चों उसका ही एक बहुत ही प्यारा सा एग्जाम्पल है आपका बच्चों रॉकेट, है ना। तो जो रॉकेट जो उड़ता है बेटा जी, वो संवेग संरक्षण का जो नियम है वो फॉलो करता है। इसे हम बोलते हैं रॉकेट नोदन भी बोलते हैं, रॉकेट नोदन भी बोलते हैं। देखिए बच्चों थोड़ा सा दिमाग लगाइएगा, भाई रॉकेट हमारा उड़ा था क्योंकि जो रॉकेट से गैसें निकल रही थी वो धरती पर बल लगा रही थी। हमने कहा मैम धरती पर ये बल लगा रही हैं, क्योंकि ये गैसें पृथ्वी पर बहुत ज्यादा बल लगा रही थी, इसलिए हमारी पृथ्वी ने भी इस पर बल लगाया ऊपर की ओर। अब चूंकि पृथ्वी ने बल लगाया ऊपर की ओर, इसलिए क्या हुआ, हमारा रॉकेट जो है उड़ना शुरू हो गया। अब भाई जो रॉकेट है वो धरती को तो धंसा नहीं देगा, धरती तो बहुत ज्यादा बड़ी है, है ना। तो बच्चों धरती जो रॉकेट से जो हमारा जो रॉकेट से जो निकल रही है गैसें, वो पृथ्वी पर बल तो लगा रही है, लेकिन उसका प्रभाव हमें पृथ्वी पर देखने को नहीं मिलता है, क्योंकि पृथ्वी बेटा बहुत बड़ी है। लेकिन जब धरती ने उतना ही बल लगाया तो क्या हुआ, रॉकेट हमारा जमीन से ऊपर उठ गया। पहली चीज। अब देखिए बच्चों, आज आपको पता चलेगा कि आखिर रॉकेट काम कैसे करता है, ठीक है, रॉकेट की वर्किंग क्या है। तो बच्चों थोड़ा सा ध्यान से सुनिएगा। बेटा जी मान लीजिए ये हमारा रॉकेट है, ठीक है, ये हमारा हमारा रॉकेट है, ठीक है। बच्चों रॉकेट में ना ऐसे कंपार्टमेंट बने होता है। कंपार्टमेंट मतलब कि बेटा जी रॉकेट में ऐसे पार्ट्स बने होते हैं, जो रॉकेट होता है उसमें ऐसे पार्ट्स बने होते हैं, ठीक है। तो फर्स्ट पार्ट हुआ ये, ये सेकंड पार्ट हुआ, ये थर्ड पार्ट हुआ। और रॉकेट का इस्तेमाल क्यों किया जाता है, जैसे कि अभी मान लीजिए सैटेलाइट है, अब उस सैटेलाइट को अंतरिक्ष में लेकर के जाना है, वहां पर स्टेबल करना है, वहां पर जो है अंतरिक्ष जो पर अंतरिक्ष में गए हुए हैं हम लोग, और किसी सैटेलाइट को अपने को वहां पर लगाना है, ठीक है। तो अब बच्चों क्या करेंगे, रॉकेट से ही सैटेलाइट भेजते हैं और यहाँ पर इस पार्ट में कहीं अपनी जो है सैटेलाइट होगी, ठीक है। अब बच्चों होता क्या है कि इनके हर एक पार्ट में फ्यूल भरा होता है। बेटा क्या भरा होता है, ईंधन भरा होता है। तो रॉकेट के हर एक हिस्से में ईंधन भरा होता है। तो जब बच्चों, जब हमारा रॉकेट धरती से लैंड करता है, यानी कि जब धरती से उठता है, ठीक है, मान लो बच्चों जब धरती से जो है उठ रहा है, अब बच्चों होता क्या है, उस टाइम पर जो पहला पार्ट बना हुआ है, जो हमारे रॉकेट का पहला हिस्सा है, बेटा जी इसमें जो भी फ्यूल भरा हुआ है वो क्या करेगा, वो फ्यूल जलेगा। ब-, जब बच्चों फ्यूल जलेगा तभी तो गैसें निकलेंगी ना भाई, फ्यूल जला तभी तो गैसें निकली। आपने देखा होगा ना जो आ, अपना जो है दिवाली वाले रॉकेट होता है उसमें क्या होता है, जो अंदर बारूद भरी होती है वही तो जलती है ना, तो तभी बच्चों अपना रॉकेट ऊपर जाता है, ठीक है। या फिर अगर पटाखा देखो तो पटाखे में आवाज आती है। तो बच्चों बेसिकली क्या हुआ, जो हमारा पहले पार्ट में जो फ्यूल भरा होता है, जो ईंधन भरा होता है, वो जलता है। जब पहले पार्ट में भरा हुआ फ्यूल जलेगा तो उससे क्या होगा, ऑब्वियस सी बात है गैसें निकलेंगी। जब तेजी से गैसें बाहर आई तो क्या हुआ, इन्होंने धरती पर बल लगाया, धरती ने इन पर बल लगाया, मतलब कि रॉकेट पर बल लगाया और हमारा रॉकेट जमीन से उठ गया। अब बच्चों होता क्या है कि जब रॉकेट अंतरिक्ष में मतलब थोड़ा सा और ऊपर पहुँचा, ठीक है, मान लो थोड़ा सा और ऊपर पहुँच गया, फिर बच्चों क्या होता है, जो ये सेकंड पार्ट है इसका फ्यूल जलना खत्म होता है, मतलब इसका फ्यूल जलना स्टार्ट होता है, यानी हम लोग क्या कहेंगे, कुछ देर बाद हमारा रॉकेट के इतना ही बचेगा, ठीक है। ये अपना मान लो चौथा पार्ट है, ये तीसरा है और ये दूसरा है। पहला पार्ट जस्ट धरती से लॉन्च हुआ, ठीक है, जब धरती से लॉन्च हुआ अपना रॉकेट तब जला था। दूसरा पार्ट कब जलेगा, थोड़ा सा ऊपर पहुँच गया है, तब बच्चों क्या होगा, दूसरा पार्ट जलना शुरू होगा। जब ये पार्ट जलेगा तो बच्चों क्या होगा, सिर्फ और सिर्फ ये तीन और चार ही पार्ट बचे होंगे, है ना। अब बच्चों इसके बाद क्या होगा बेटा, सपोज करो कि रॉकेट जो है बिल्कुल अंतरिक्ष में पहुँचने वाला है, तब क्या होगा, जो तीसरा पार्ट है वो जलना शुरू होगा। तो जब तीसरा पार्ट जलना शुरू होगा तो क्या होगा, केवल चौथा पार्ट बचेगा। जब अंतरिक्ष में जो रॉकेट है जब पहुँच जाएगा तब बेटा जी क्या होगा, तब अपना चौथा पार्ट भी जल जाएगा और इसके अंदर जो सैटेलाइट होगी वो बाहर आ जाएगी, वो जो सैटेलाइट है वो बाहर आ जाएगी, ठीक है। अब आप कहोगे कि मैम ठीक है, हमें समझ में आ गया, ठीक है, आप कहोगे मैम हमें समझ में आ रहा है। तो अब यहाँ पर हम लोग समझते हैं कि जो हमारा रॉकेट है वो संवेग संरक्षण के सिद्धांत पर ही काम करता है। अच्छा, संवेग क्या होता है? द्रव्यमान गुणे वेग बेटा संवेग होता है। हमने पढ़ा था संवेग बेटा जी क्या होता है, तो संवेग होता है द्रव्यमान गुणे वेग, ठीक है। तो अब मैं ये बोल रही हूँ बेटा, मैं ये कहना चाहती हूँ कि जो ये पूरी प्रक्रिया हुई है, इस पूरी प्रक्रिया में, इस पूरी प्रक्रिया में संवेग संरक्षित रहेगा, ये मैं आपसे कहना चाहती हूँ। आप कहोगे मैम आपने तो कह दिया लेकिन हमें तो समझ ही नहीं आया। संरक्षित मतलब क्या होता है? कांस्टेंट। मतलब क्या होता है बेटा? कांस्टेंट मतलब कि जो वैल्यू है वो बदलेगी नहीं, ठीक है। थोड़ा सा इसको डिटेल में समझेंगे। बच्चों सपोज करिए, अच्छा संवेग होता क्या है? तो संवेग होता है द्रव्यमान गुणे वेग, ठीक है। अब आप कहोगे मैम आपने ही सिखाया था यदि द्रव्यमान बदलेगा तो संवेग बदलेगा, यदि वेग बदलेगा तो संवेग बदलेगा। भाई साइकिल का द्रव्यमान कम है तो उसका संवेग कम होता है, ट्रक का द्रव्यमान ज्यादा होता है सो ट्रक का संवेग जो है ज्यादा होता है। अब आप कहोगे मैम ये तो फिर गलत हो गया, क्योंकि देखो आप पहले कि रॉकेट के हिस्से तो जलते जा रहे हैं। अगर रॉकेट भाई पहले इसमें तीन कंपार्टमेंट थे, अब थोड़ी देर बाद केवल दो कंपार्टमेंट बचे, फिर केवल एक ही कंपार्टमेंट बचा हुआ है, तो मैडम रॉकेट तो कम होता जा रहा है, भाई रॉकेट का जो पार्ट्स हैं वो तो जलते जा रहे हैं, उनके अंदर जो फ्यूल भरा है वो तो जलता जा रहा है, यानी कि उसका द्रव्यमान तो कम होता जा रहा है। अगर द्रव्यमान कम होता जा रहा है तो फिर संवेग कैसे संरक्षित हुआ, फिर संवेग कैसे कांस्टेंट आया? हमने आपकी बात मान ली कि संवेग जो है कांस्टेंट रहता है, ये जो है संवेग संरक्षण का नियम है। लेकिन आप हमें प्रूफ तो करो, आप हमें प्रूफ तो करो भाई कि हम तो यहाँ पर देख रहे हैं कि द्रव्यमान कम होता जा रहा है। चूँकि द्रव्यमान कम हो रहा है, द्रव्यमान बदल रहा है, तो फिर तो संवेग बदल रहा होगा ना मैडम जी। तो अब बताओ, अब तो ये जो, जो आ, आपने सिखाया वो तो गलत हो गया। बच्चों जरा ध्यान सुनिएगा, अगर आपके दिमाग में ये बात आई है तो बहुत अच्छी बात है कि आपने इतना आगे का सोच पाया, और अगर ये बात आपके दिमाग में आ रही है तो बहुत अच्छी बात है, बहुत बढ़िया बात है, ठीक है। और अगर नहीं आ रही थी मेरे बताने के बाद अगर आप समझ पा रहे हो कि हाँ यार द्रव्यमान तो कम हो रहा है, फिर संवेग कांस्टेंट कैसे हुआ, तो भी बहुत अच्छी बात है, है ना। क्योंकि बच्चों क्वेश्चन जब तक आएगा नहीं तब तक आपको आंसर कैसे आपको पता चलेगा, है ना। तो पहले क्वेश्चन ही यार हाँ ऐसे क्यों हो रहा है, फिर उसका आंसर जानने में और मजा आता है। देखिए बच्चों बिल्कुल सही कहा, इसका द्रव्यमान बेटा कम होता जा रहा है, लेकिन एक चीज बेटा जी और है, पता है क्या? वो ये कि जैसे जैसे द्रव्यमान कम हो रहा है रॉकेट वैसे वैसे तेजी से उड़ रहा है, यानी कि द्रव्यमान घटने के साथ साथ वेग बढ़ रहा है। क्या हो रहा है बच्चों, क्या हो रहा है? द्रव्यमान तो यहां मैं इसको अलग पेन से लिख देती हूं कि द्रव्यमान तो घट रहा है, द्रव्यमान तो घट रहा है, लेकिन वेग लगातार लगातार बढ़ता जा रहा है, बढ़ता जा रहा है। बच्चों आप कुछ ऐसे, मैं आपको एक छोटा सा एग्जाम्पल देती हूं। बच्चों सपोज करिए कि जो अपना रॉकेट है इसका संवेग था बेटा जी मान लीजिए छह था, ठीक है। संवेग मतलब कि द्रव्यमान गुणे वेग, जब इसने लॉन्च होना शुरू किया, ठीक है। अब बच्चों हुआ क्या, कुछ देर बाद बच्चों सपोज करो कि जो इसका द्रव्यमान है वो बेटा जी हो गया, कम हुआ। भाई बच्चों मान लीजिए इसका द्रव्यमान हो गया, मान लीजिए बच्चों इसका द्रव्यमान हो गया, इसको कैसे समझाऊं आपको, इसको आठ कर लेते हैं, हाँ इसको मान लीजिए आठ कर लेते हैं, इसको अपन आठ कर लेते हैं।
कर लिया आठ, ठीक है। बच्चों सपोज़ करो कि द्रव्यमान हो गया है कम, ठीक है। बच्चों चार कम हो गया, ठीक है। तो बच्चों हुआ क्या? अब बेटा इसका वेग कितना हो गया होगा? दो हो गया होगा, ठीक है। ठीक है बच्चों, वेग बढ़ गया, पहले वेग जो है बच्चों कुछ रहा होगा अपना, ठीक है। बच्चों मान लो बेटा वेग मान लो रहा होगा वन, ठीक है। सपोज़ करो कि स्टार्टिंग में द्रव्यमान था आठ और वेग था वन, ठीक है। तो बच्चों मैंने क्या बोला कि जैसे इसका जो ये पार्ट है द्रव्यमान कम हुआ वैसे ही इसका वेग बढ़ गया, यानी बच्चों सपोज़ करो कि द्रव्यमान कम होकर के चार हो गया, लेकिन वेग बच्चों क्या हो गया, वेग से दो बढ़ गया, यानी देखो उतना ही वेग बढ़ गया। तो अगर आप मल्टीप्लाई करोगे तो आपको कितना मिलेगा, संवेग तो आपको अभी भी आठ मिलेगा। थोड़ी देर बाद हुआ ये बच्चों, थोड़ी देर बाद इसका द्रव्यमान और कम हो गया। बच्चों सपोज़ करो दो हो गया, है ना। बच्चों सपोज़ करो द्रव्यमान कितना हो गया, द्रव्यमान बच्चों दो हो गया, सारे पार्ट जल गए हैं, सपोज़ करो यहाँ पर पहुँच गए हैं, द्रव्यमान मात्र दो किलोग्राम बचा, लेकिन बच्चों द्रव्यमान जितना कम हुआ इसका वेग उतना ही बढ़ गया। बच्चों सपोज़ करो बेटा वेग बढ़ गया है चार से, अगर आप मल्टीप्लाई करो क्या मिलेगा, चार दूनी आठ, अभी भी आपको आठ ही मिल रहा है। यानी आप देख सकते हो कि हमें वैल्यू हर बार आठ ही मिल रही है, वैल्यू हर बार आठ ही मिल रही है, यानी कि संवेग कांस्टेंट है, ठीक है। जितना द्रव्यमान कम हो रहा है वेग उतना ही बढ़ रहा है, इसलिए तो हम कह रहे हैं ना, इसलिए ही हम कह रहे हैं कि भैया संवेग तो संरक्षित है, संवेग तो हमारा कांस्टेंट है, ठीक है। बच्चों अब मैं आपसे यहाँ पर एक छोटा सा क्वेश्चन करूँगी, आप मुझे बताइए कि इन यहाँ पर रॉकेट में सबसे ज्यादा वेग किस टाइम पर होगा, मतलब कि किस टाइम पर रॉकेट जो है सबसे तेजी से उड़ रहा होगा, किस टाइम पर रॉकेट के अंदर सबसे ज्यादा वेलोसिटी होगी, बताइए बताइए, दिमाग लगाइए और बताइए सबसे ज्यादा वेलोसिटी किस टाइम पर होगी। अगर आपने ये बता दिया तो आप ये मान लीजिए कि आपको समझ में आ गया। वेलोसिटी सबसे ज्यादा किस टाइम पर होगी, इस टाइम पर होगी या इस टाइम पर या इस टाइम पर या फिर इस टाइम पर, बताइए क्या लगता है। बहुत लॉजिकल क्वेश्चन मैं पूछ रही हूँ। तो बच्चों आप में से जितने बच्चों ने सोचा है कि यार इस पार्ट पर, क्योंकि मैम ने एक बात बोली है, द्रव्यमान जितना कम इसका वेग उतना ही बढ़ गया। यानी बच्चों जिस टाइम पर इसमें सबसे कम पार्ट होगा उस टाइम पर इसके अंदर सब इतना उस, उस टाइम पर ही सबसे तेजी से भाग रहा होगा। बच्चों इस टाइम पर क्या होगा, वेग सबसे ज्यादा होगा, वी सबसे ज्यादा, वी सबसे ज्यादा, ठीक है, है ना। तो रॉकेट नोदन बच्चों क्या है, ये भी संवेग संरक्षण के सिद्धांत पर ही काम करता है, ठीक है। बच्चों सेम चीज यहाँ पर है कि जब भी हम जो है, मान लीजिए अगर हमने जो है बुलेट फायर करी है तो क्या होगा, हमें जो जोर लगता है, जो झटका महसूस होता है बच्चों, वहां पर भी क्या है, संवेग संरक्षण का नियम ही काम कर रहा है, ठीक है। अब बच्चों सेम चीज मान लीजिए कि अगर दो ऑब्जेक्ट आपस में टकराए, है ना, अगर दो ऑब्जेक्ट आपस में टकराए, हम लोग यहाँ पर बाकी सब कुछ नेग्लिजिबल मान रहे हैं, घर्षण बल कितना होगा या फिर जो है घर्षण बल कितना है या फिर एनर्जी लॉस कितनी हो रही है, इन सारी चीजों को हम हटा रहे हैं, ठीक है। यहाँ पर हम सिर्फ और सिर्फ ये देख रहे हैं कि यार दो वस्तुएं के आपस में टकरा रही हैं, तो बच्चों जिस टाइम पर ये टकराएंगी और टकरा के देखो दूर हट रहे हैं, ठीक, आई और टकराई, टकरा के देखो ये दूर हटी ना, तो टकराने के पहले कुल संवेग, बहुत ध्यान सुनिएगा, यानी बच्चों इनका भी संवेग क्या होगा, संरक्षित होगा, संवेग संरक्षित। यानी बच्चों टकराने के पहले कुल संवेग और टकराने के बाद का कुल संवेग क्या होता है, आपस में बराबर होगा, संवेग कुल संवेग नहीं बदलेगा, है ना। कुल संवेग यानी कि जब टकराने के पहले जब ये दोनों ऑब्जेक्ट आ रहे थे तो इनका कुल संवेग आपस में टकराने के पहले जो उन दोनों का संवेग था उनको जोड़ दो, तो और टकराने के बाद अगर तुम संवेग निकालो तो आपस में बराबर रहेंगे, उस बात को भी हम प्रूफ भी करेंगे। लेकिन उसके पहले आप जरा संवेग संरक्षण का नियम लिख लीजिए कि संवेग संरक्षण का नियम होता क्या है। लिखिए, यदि किसी निकाय पर, यदि किसी निकाय पर पर लगने वाला बाहरी बल शून्य हो तो, तो निकाय का कुल संवेग संरक्षित रहता है, संरक्षित रहता है। बच्चों देखो सेम चीज कि यहाँ पर जो दो वस्तुएँ आपस में बेटा टकरा रही तो क्या हो रहा है, टकराने के पहले उनका जो संवेग होगा और टकराने के बाद जो उनका संवेग होगा वो आपस में क्या होंगे, बराबर होंगे। ठीक है, तो आने टकराने के पहले और टकराने के बाद आपस में जो संवेग है वो बराबर होंगे। इसको बेटा रेखीय संवेग संरक्षण का नियम भी कहते हैं। लिख लो यहाँ पर, रेखीय संवेग संरक्षण का नियम का नियम। इसको ऐसे लिख सकते हो कि यदि दो वस्तुएँ किसी सरल रेखा में गति कर रही हैं तो रेखा में गति करते हुए यदि टकरा जाती हैं तो तो टकराने के पहले कुल संवेग के पहले कुल संवेग और टकराने के बाद के बाद कुल संवेग संरक्षित रहता है। रहता है। इतनी बात हमें समझ में आ गई है, ठीक है। अब यहाँ पर बच्चों मैं आपको एक छोटी सी बात बताती हूँ। अपन इसको प्रूफ करेंगे कि क्या सच में कुल संवेग टकराने के पहले का संवेग और टकराने के बाद का संवेग क्या आपस में सच में बराबर निकल रहे हैं, इस बात को हम प्रूफ करेंगे। ठीक है बच्चों, इसको छोटे से एग्जाम्पल से लेंगे। बच्चों सपोज करिए कि ये है मंत्री जी की गाड़ी, ठीक है, मान लीजिए कि ये है हमारे मंत्री जी। भाई क्या हुआ, ये मंत्री जी की गाड़ी है और बेटा जी मान लीजिए कि ये है M2।
ठीक है? और बच्चों जो ये मतलब मान लेते हैं कि जो मंत्री जी गाड़ी है वो किसी चाल से चल रही है है ना? और बच्चों चाल बेटा हम प्रारंभिक चाल लेंगे, ठीक है? भाई किसी चाल से बेटा चल रही तो मान लीजिए कि प्रारंभिक चाल you to से चल रही है, ठीक है? अब बेटा जी क्या हुआ, मंत्री जी की गाड़ी के पीछे लग गए हैं गुंडे, है ना? क्या लग गए? गुंडे लग गए। मान लेते हैं गुंडों का जो कार है उनका द्रव्यमान है एम वन, ठीक है? और गुंडे की जो कार है वो चल रही है you one वेग से। अब मंत्री जी को क्या ही पता था, मंत्री जी को क्या ही पता था कि उनके पीछे गुंडे लगे पड़े हैं, ठीक है? यानी बच्चों गुंडे तो बहुत ही स्पीड से आ रहे हैं, यानी बच्चों जो अपना यूवन है, यानी बेटा जो गुंडे की जो कार है उसकी जो चाल है वो ज्यादा होगी मंत्री जी की कार की चाल से। अब क्या होगा, अब आप कहोगे मैम अगर तुम सपोज करो तुम आराम से चल रहे हो, ठीक है, और कोई तुम्हारे पीछे तेजी चला रहा है तो क्या होगा? होगा ये कि कुछ टाइम बाद तुम्हारी जो तुम्हारी तुम्हारी गाड़ी वो अपनी गाड़ी टकरा देगा। तो बच्चों ऐसा ही कुछ हुआ कि टी समय बाद, टी समय बाद कुछ समय बाद क्या हुआ बेटा जी, कुछ समय बाद हुआ ये कि दोनों गाड़ियों की आपस में हो गई टक्कर। क्या हो गई बेटा जी, आपस में हो गई टक्कर। क्या हो गई, आपस में हो गई भैया टक्कर, सही है। अब बच्चों हुआ क्या, टक्कर हो गई। बच्चों टक्कर के बाद भाई वहां पुल जो है चोर जो थे अपनी स्पीड से चलने लगे, मंत्री जी गाड़ी भाई वो भी चलने लगी, है ना। भाई चोर ने सोचा भाई फालतू में जो है पुलिस वुलिस से पकड़े जाएंगे, इससे चल दो आराम से चल दो, ठीक है। तो बच्चों क्या हुआ, चोर अपना जो है चल दिए, ठीक है। बेटा टकराने के बेटा बाद क्या हुआ भाई, ये कार अपनी जो गुंडे वाली जो कार थी वो अपनी स्पीड से चल दी, ठीक है। अच्छा अब बच्चों एक बात बताओ, अगर हमारे जो गुंडे की कार थी वो प्रारंभिक वेग, बेटा मान लो गुंडे आ रहे थे अस्सी की स्पीड से, ठीक है, तो अच्छा एक बात बताओ, अगर गुंडे अगर अस्सी की स्पीड से आ रहे थे तो थोड़ा सा टकराने के बाद क्या होगा, ऑब्वियस सी बात है कि उनके कार की चाल बदल जाएगी। अब बच्चों सपोज करो बेटा उनकी कार की चाल होगी साठ या कुछ भी हो सकती है, ठीक है बेटा, मैं आपको एक जनरल एग्जाम्पल दे रही हूँ। इसका बेटा मतलब क्या है, इसका मतलब ये है कि हम यहाँ पे क्या लिखेंगे, we one लिखेंगे। बेटा we one मतलब क्या है, जो गुंडे की जो कार की चाल थी भाई वो बदल गई ना, है ना, तो बच्चों वो क्या हो गया, अंतिम वेग हो गया, ठीक है। वही बच्चों जो मंत्री जी जो कार थी भाई वो भी अपना जो है टकरा करके आगे बढ़ गई। यानी बच्चों क्या हुआ कि जो मंत्री जी की बेटा जो कार थी उसका भी वेग बदल गया, ठीक है। अब अच्छा मुझे एक बात बताओ कि <clears throat> personal personal देखो, एक पर्सनल पर्सनल जो गुंडे की कार है, जो गुंडे की कार है उसका द्रव्यमान तो नहीं बदला भाई, कार थोड़ी भाई पहले बड़ी कार थी, पहले लैम्बोर्गिनी थी, जब जब टक्कर के बाद मारुति सुजुकी बन गई, ऐसा तो नहीं होगा, है ना भाई। वो जिस भी बुलेरो से अगर आ रहे होंगे तो वो उनकी जो कार है टकराने के बाद ही बुलेरो ही रहेगी, है ना। ऐसा तो नहीं होगा कि भैया टकराने के बाद जो है <clears throat> कोई दूसरी कार बन गई, मर्सिडीज बन गई, तो बच्चों यानी कि द्रव्यमान तो नहीं बदला, लेकिन हाँ <clears throat> क्या हुआ, वेग बदल गया। पहले जो कार थी, जो गुंडे कार थी, वो किसी और स्पीड से आ रही थी, टकराने के बाद जो है उसकी जो है उसकी स्पीड बदल गई। अब आप कहोगे चिल्ला करके कि मैडम रुको, अगर अगर गुंडे की कार का वेग बदला है, इसका मतलब क्या हुआ, गुंडे की कार का संवेग बदला या नहीं बदला? बताओ, गुंडे की कार का संवेग बदला या नहीं बदला? भैया वेग बदल गया। संवेग क्या होता है? द्रव्यमान गुणे वेग। टकराने के पहले इसका संवेग क्या रहा होगा? यहाँ बच्चों देखो, मैं आपको अलग से बिल्कुल लिख दे रही हूँ, हर एक बात लिख दे रही हूँ ताकि तुम दोबारा पढ़ो तो तुम्हें समझ में आ जाए। <clears throat> बेटा गुंडे की कार का, का टकराने के पहले संवेग कितना रहा होगा? तो बच्चों गुंडे की कार का टकराने के पहले संवेग था m one into U one, द्रव्यमान गुणे वेग होता है ना, यानी बच्चों कितना था, ये था m one into U one. गुंडे की कार का टकराने के बाद बच्चों संवेग कितना हो गया? गुंडे की कार का टकराने के बाद संवेग कितना हो गया? आप कहोगे मैम ये जो है संवेग बदल गया है, संवेग बदल गया है, ठीक है। इसको जो देखो, इसको ना अपन ऐसे रखते हैं, है ना, इसको ना कितना हो गया, M one into V one हो गया, एम वन we one ही हो गया, ठीक है, एम वन we one हो गया, ठीक है। यानी बच्चों देखो संवेग बदल गया, एम वन we one हो गया, एम वन we one हो गया, सेम चीज। अगर मैं मंत्री जी की कार के लिए बोलूं, बेटा जी मंत्री जी की जो कार थी पहले वो you to वेग से चल रही थी, टकराने के बाद उसका वेग बदल गया, तो बच्चों कितना हो गया, we to हो गया। यानी कि बच्चों इसका भी मंत्री जी की जो गाड़ी है, मंत्री जी की कार का टकराने के पहले संवेग, टकराने के पहले संवेग बच्चों कितना था, एम टू you to था। मंत्री जी की गाड़ी का टकराने के बाद संवेग कितना हुआ, एम टू we to हो गया। क्या हो गया, एम टू we to हो गया। यानी कि इनका पर्सनल पर्सनल तो संवेग बदल रहा है, <clears throat> personal personal तो संवेग बदल रहा है, लेकिन बच्चों ये जो हमारा स्टेटमेंट है वो क्या कह रहा है, टकराने के पहले कुल संवेग। तो स्टेटमेंट को समझो आप लोग, ये स्टेटमेंट ये कह रहा है, टकराने के पहले का जो कुल संवेग है वो टकराने के बाद के कुल संवेग के बराबर होगा। यानी कि हमारा स्टेटमेंट क्या कह रहा है, हमारा स्टेटमेंट बच्चों ये कहना चाहता है, हमारा स्टेटमेंट यहाँ पे लिख दूं ना, स्टेटमेंट यहाँ लिख देते हैं, स्टेटमेंट। स्टेटमेंट क्या है, या फिर लिख देते हैं what we have to proof, है ना, हमें प्रूफ करना है, हमें प्रूफ करना है क्या, हमें ये प्रूफ करना है टकराने के, टकराने के पहले का संवेग, टकराने के पहले संवेग, कुल संवेग, सॉरी, टकराने के मतलब दोनों गाड़ियों की बात हो रही है, दोनों गाड़ियों का टकराने के पहले कुल संवेग बराबर होगा, बराबर होगा टकराने के बाद कुल संवेग के, टकराने के बाद के कुल संवेग के। तो बच्चों टकराने के पहले कुल संवेग दोनों क्या होगा? देखो बच्चों टकराने के पहले कुल संवेग क्या होगा? गुंडे जी की गाड़ी का संवेग प्लस मंत्री जी की गाड़ी का संवेग। तो गुंडे की बेटा गाड़ी का संवेग कितना है? तो बच्चों गुंडे की गाड़ी का टकराने के पहले संवेग, यानी बच्चों ये और बच्चों ये, है ना, ये पहले पहले वाले, पहले पहले वाले। तो बच्चों गुंडे की बेटा कार का टकराने के पहले कुल संवेग कितना है? एम वन you one था। और मंत्री जी गाड़ी का टकराने के पहले कुल संवेग, पहले संवेग कितना था? एम टू you to था। तो यानी कि वो ये कह रहा है कि M one U one plus M two U two बराबर होगा टकराने के बाद के कुल संवेग के, यानी कि बाद का जो संवेग है, बाद का जो दोनों गाड़ियों का संवेग है, तो कितना था? एम वन, तो यहाँ पर you one लिखना चाहिए, आ, हाँ सही है, M one V one plus M two V two. तो बच्चों ये हमें प्रूफ करके लाना है कि M one U one plus M two U two बराबर होगा M one V one plus M two V two के। टकराने के पहले कुल संवेग और टकराने के बाद का कुल संवेग आपस में बराबर होते हैं। देखो उनका पर्सनल संवेग तो बदल रहा है, पर्सनल पर्सनल भाई ऑब्वियस सी बात है कि गुंडे की बेटा गाड़ी का वेग बदल रहा है, यानी कि टक्कर के पहले कुछ उसका वेग अलग था, टक्कर के बाद का कुछ संवेग जो है अलग था, वेग अलग था, यानी कि उनका पर्सनल पर्सनल तो संवेग बदल रहा है, लेकिन जो कुल संवेग है दोनों का ही टक्कर के पहले जो कुल संवेग है और टक्कर के बाद का जो कुल संवेग वापस हम बराबर होंगे। अब इसको प्रूफ कैसे करेंगे, प्रूफ करेंगे कैसे? तो बच्चों देखो ये तुम्हारा की पॉइंट है, की स्टेप है, ठीक है, प्रूफिंग स्टेप में लिख देती हूँ इसको, है ना, स्टेप कौन सा जहां से अपने को आंसर मिलेगा, ठीक है, प्रूफ स्टेप लिख सकते हैं इसको, जहां से हम इसको प्रूफ करेंगे। देखो तो बच्चों जिस टाइम पर टक्कर हुई, इसको मैं दोबारा यहाँ बना लेती हूँ। जिस टाइम पर टक्कर हुई, टक्कर के समय, के समय, जिस टाइम पर टक्कर हुई है बच्चों, जिस टाइम पर टक्कर हुई है, तो बच्चों देखो ये हमारी मंत्री जी गाड़ी है एम वन, बच्चों ये है हमारे एम टू, ठीक है, ये ये जो है गुंडा और ये मंत्री जी, ठीक है। बच्चों टक्कर के समय, अब सपोज करो बच्चों, ऐसे सपोज करो आप कि ये मान लो मेरा पहला हाथ है, मान लो ये मंत्री जी की गाड़ी चल रही है, चल रही है और पीछे तेजी से जो है गुंडा आ गया, ठीक है। अब बच्चों होगा क्या, होगा ये बच्चों, होगा ये, होगा ये कि जिस टाइम पर टक्कर होगी तो क्या उस टाइम पर केवल मंत्री जी गाड़ी को ही झटका लगेगा? भाई गुंडे की गाड़ी को भी तो उतना ही झटका लगेगा ना, जितना मेरे इस हाथ में दर्द हो रहा है उतना ही इस हाथ दर्द हो रहा है। ऐसा क्यों? ऐसा इसलिए क्योंकि यहाँ पर लग रहा है क्रिया प्रतिक्रिया नियम। भैया हमारा जो पहला हाथ है इस दूसरे हाथ पर जितना बल लगा रहा है दूसरा वाला भी पहले पर उतना ही बल लगा रहा। यानी बच्चों, यानी कि, यानी कि जो मंत्री जी गाड़ी है, सॉरी जो गुंडे गाड़ी है वो मंत्री गाड़ी को इधर को धक्का दे रही होगी, जो ये मंत्री गाड़ी है उसने जो है गुंडे गाड़ी को इधर धक्का दिया होगा। अब जरा ध्यान सुनिएगा, इसको लिखते कैसे हैं। पहली वाली गाड़ी पर क्या हुआ है, दूसरी वाली ने बल लगाया है, और दूसरी वाली गाड़ी पे क्या हुआ है, पहली वाली ने बल लगाया है। बच्चों एफ वन टू क्या है, पहली गाड़ी पर, पर दूसरे ने बल लगाया, ने बल लगाया। एफ टू वन क्या है, दूसरी गाड़ी पर पहले वाली ने बल लगाया, ने बल लगाया, ठीक है। अब बच्चों देखो आप देख सकते हो दोनों की डायरेक्शंस क्या है, अलग अलग है। हमें पता है कि इनका क्या होगा, मैग्नीट्यूड तो समान होगा लेकिन दिशा क्या होगी, विपरीत होगी, इसलिए हम क्या ले रहे हैं, माइनस ले रहे हैं। क्या ले रहे हैं बेटा, माइनस ले रहे हैं, ठीक है, नेगेटिव ले रहे हैं। निगेटिव साइन क्या दर्शा रहा है, निगेटिव साइन ये दर्शा रहा है कि जो है पहली वाली ने बल लगाया है, अगर पहली वाली गाड़ी ने, पहली गाड़ी ने अगर दूसरी वाली पर उधर बल लगाया है तो दूसरी गाड़ी ने पहली वाली पर इधर बल लगाया, यानी क्या है, दिशा विपरीत है, ठीक है। अब बच्चों यहाँ पर हम एफ वन टू और एफ टू वन की वैल्यू पुट करेंगे, बस यही आपका स्टेप है जहाँ से आपका जो है प्रूविंग आपकी सॉल्व हो जाएगी, ठीक है।
देखो बच्चों ये क्या है बेटा, एफ वन टू क्या है? पहली वस्तु पर लगने वाला बल, ठीक है। बच्चों बल कैसे निकालते थे? तो याद करो बच्चों, F बराबर हमने क्या सीखा था? हमने सीखा था कि F बराबर होता है डेल्टा P बटे T, संवेग में परिवर्तन की दर। बच्चों ये हमने सीखा था न्यूटन के दूसरे नियम से, न्यूटन के द्वितीय नियम से, द्वितीय नियम से कि बल क्या होता है? संवेग परिवर्तन की दर। बेटा एफ वन टू क्या है? पहली गाड़ी पर जो बल लग रहा है, तो यानी बच्चों पहली बेटा गाड़ी पर कितना बल लग रहा होगा? पहली गाड़ी पर बल लग रहा होगा, पहली गाड़ी में संवेग में परिवर्तन की दर। यहाँ बच्चों क्या होगा? एफ वन टू बेटा क्या होगा? एफ वन टू बराबर क्या होगा? पहली गाड़ी में संवेग परिवर्तन की दर, परिवर्तन की तन की दर। बच्चों एफ टू वन क्या होगा? तो बेटा जी एफ टू वन होगा दूसरी गाड़ी में संवेग परिवर्तन की दर, परिवर्तन की दर। बस यही अगर आपको समझ में आ गया तो आप मान लो आपको सब कुछ समझ में आ गया। पहली गाड़ी में संवेग परिवर्तन की दर बराबर दूसरी गाड़ी में संवेग परिवर्तन की दर। तो बच्चों पहली गाड़ी में कितना संवेग में परिवर्तन हुआ? बेटा पहली गाड़ी में देखो, बेटा पहली गाड़ी किसकी है? गुंडे गाड़ी है। संवेग बेटा कितना परिवर्तन हुआ? बेटा ये इसका प्रारंभिक संवेग है और ये गुंडे गाड़ी का अंतिम संवेग है। यानी बच्चों क्या हुआ? ये होगा M two U two, sorry M two, ये है आपका M one, sorry M one है ना। मंत्री गाड़ी का टक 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 ना, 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 ये क्या लिख दिया यहाँ पर बच्चा, ये नहीं, ये है ना जो गुंडे गुटा कार है क्या है? पहली देखो संवेग परिवर्तन कितना हुआ है, ये एम वन you one पहले संवेग था, कितना हो गया एम वन we one, उसका बाद में संवेग हुआ था। तो पहली गाड़ी में यानी गुंडे गाड़ी में संवेग में परिवर्तन दर, तो बच्चों गुंडे गुटा गाड़ी में कितना संवेग परिवर्तन हुआ? उसका संवेग में परिवर्तन हुआ M one V one minus M one U one बटे टी, ठीक है, बराबर बच्चों क्या होगा बेटा एफ टू वन क्या है, एफ बेटा मतलब कि दूसरी गाड़ी पर, दूसरी गाड़ी पर लगने, दूसरी गाड़ी पर जो भी क्या है पहली वाली बल लगा रही है, तो दूसरी गाड़ी पर कितना बल लग रहा होगा? दूसरी गाड़ी में संवेग में परिवर्तन की दर के बराबर। तो बच्चों दूसरी गाड़ी बेटा क्या है, संवेग में बेटा परिवर्तन कितना हुआ? तो बच्चों देखो मंत्री जी बेटा गाड़ी का पहले संवेग इतना था, बाद में इतना हो गया, यानी बच्चों M two V two minus M two U two.
M two V two minus M two U two है ना, बटे टी, ठीक है? M two V two minus M two U two बटे टी। अब बच्चों हमें पता है कि टक्कर एक ही टाइम पर हुई है, यानी कि समय तो बराबर है, टी वन बराबर टी टू है। अच्छा यहाँ बच्चों देखो क्या था, एफ वन टू बराबर माइनस के एफ टू वन था, तो बच्चों ये निगेटिव साइन यहाँ पर रहेगा, इस बात को ध्यान रखिएगा। तो बच्चों अब देखो टी सी बटा टी तो कैंसिल होगा, तो इसको हम क्या लिख सकते हैं, इसको लिख सकते हैं M one V one minus M one U one बराबर M two V two minus M two U one, है ना, एम टू you one, और बच्चों निगेटिव साइन आ जाएगा आगे, है ना। तो बच्चों ये क्या बन जाएगा, M one V one minus M one U one बराबर माइनस का M two V two, minus minus plus हो जाएंगे तो क्या हो जाएगा, प्लस का एम टू we one, ठीक, क्या हो गया एम टू we one. अब बच्चों देखो जरा, इसको ले आओ इधर और इसको पहुंचा दो उधर, तो बच्चों क्या होगा बेटा जी, ये हो जाएगा, ये बेटा जी क्या हो जाएगा, हाँ जी, तो ये बेटा जी आपका हो गया M one U one minus M two V two minus M two M two U two, sorry यहां पर एम टू you to है ना, you to लेंगे। दूसरी गाड़ी का प्रारंभिक वेग, देखा यहां पर छोटी सी मिस्टेक थी, अभी गड़बड़ हो जाता, एम टू you to, सही है। अब बच्चों क्या हो जाएगा, ये बेटा जी इधर आएगा तो क्या हो जाएगा, एम वन we one, ये निगेटिव है, इधर आएगा तो क्या हो जाएगा, प्लस का एम टू we one बराबर, बच्चों ये लिखा हुआ है एम टू you to, ये माइनस का एम वन you one है, उधर जाएगा तो क्या हो जाएगा, प्लस का हो जाएगा, यानी कि प्लस का एम वन you one, ठीक है। तो इसको देख सकते हो, इसको ऐसे लिख लो M one U one plus M two U two बराबर M one V one plus M two V two. आप देख सकते हो क्या हमें यही प्रूफ करना था, देख लो बच्चों में क्या प्रूफ करना था, यही तो प्रूफ करना था M one U one plus M two U two बराबर M one V one plus M two V two. और आप देख सकते हो बच्चों हमने वही प्रूफ करके दिखा दिया है, M one U one plus M two U two बराबर M one V one plus M two V two. यानी बच्चों टक्कर के पहले कुल संवेग, तो बच्चों टक्कर के पहले हमारी पहली गाड़ी का संवेग इतना था, टक्कर के पहले हमारी दूसरी गाड़ी का संवेग इतना था, तो इनका कुल संवेग टक्कर के बाद हमारी पहली गाड़ी का बेटा संवेग हो गया एम वन we one, दूसरी गाड़ी का संवेग हो गया एम टू we to, यानी उनका कुल संवेग आपस में क्या है, बराबर है। टक्कर के पहले कुल संवेग बराबर होता है टक्कर के बाद के कुल संवेग के, और यही हमें प्रूफ करना था। कैसे किया एक बार देख लेते हैं।
देखो बच्चों तो हमने माना कि पहिया जो हमारी गुंडे की कार थी, यानी कि जो पहली वस्तु है, उसका संवेग कितना होगा? टक्कर के पहले m1 u1 यानी कि पहले किसी u1 चाल से चल रहा था। टक्कर के बाद उसका क्या हुआ भाई? वेग बदल गया तो संवेग बदल गया टक्कर के बाद, है ना? तो m1 v1 हो गया। अब हम आते हैं मंत्री जी गाड़ी पर तो उनका पहले टक्कर के पहले संवेग कितना था? M2 u2 था। ठीक है, टक्कर के बेटा बाद संवेग कितना हो गया? M2 v2 हो गया। अब बच्चों, हमें क्या प्रूफ करना था कि टक्कर के पहले कुल संवेग, टक्कर के बाद कुल संवेग के बराबर होता है। ठीक है तो हमने देखा जिस टाइम पर टक्कर हुई है, उस टाइम पर पहली गाड़ी ने दूसरे पर बल लगाया, दूसरी वाली ने पहले पर बल लगाया। क्योंकि हमने पढ़ा है क्रिया प्रतिक्रिया नियम में कि बल क्या होते हैं, बराबर लेकिन विपरीत दिशा में, तो इसलिए क्या हुआ, निगेटिव चिन्ह आपके सामने आ गया। बच्चों F12 क्या है बेटा जी? ये है पहली गाड़ी पर लगने वाला बल। पहली गाड़ी पर लगने वाला बल क्या होगा? पहली गाड़ी में संवेग में परिवर्तन की दर, क्योंकि हमने ये सीखा हुआ है न्यूटन के दूसरे नियम से। पहली गाड़ी मतलब बल क्या होता है? संवेग में परिवर्तन की दर। तो पहली गाड़ी में संवेग में परिवर्तन की दर, ये क्या होगा? F21 क्या होगा? दूसरी गाड़ी में संवेग में परिवर्तन की दर। पहली गाड़ी में संवेग में परिवर्तन कितना हुआ? M1 V1 minus M one U one बटे T, M two V two minus M two U two बटे टी। बच्चों हमने देखा समय आपस में बराबर है, एक ही टाइम पर टक्कर हुई है। फिर बच्चों देखो हमने निगेटिव साइन का अंदर मल्टीप्लाई कर दिया तो ये तो माइनस का आ गया, ये माइनस माइनस प्लस बन गया। अब बच्चों देखो हमने क्या किया, हमने जो है we one और we to को एक साइड कर लिया, you one you to को एक साइड कर लिया, क्योंकि देखो बच्चों you one you to क्या है, ये है टक्कर के पहले दोनों गाड़ियों का संवेग है। We one we to क्या है, टक्कर के बाद का कुल संवेग। तो हम देख सकते हैं टक्कर के पहले कुल संवेग और टक्कर के बाद कुल संवेग आपस में क्या है, बराबर है, और हमें यही प्रूफ करना था। तो बच्चों देख सकते हो कुल संवेग संरक्षित है। तो संवेग क्या है, संरक्षित है, कांस्टेंट है। अगर हम इनका संवेग टक्कर के पहले का अगर हम संवेग निकालें दोनों गाड़ियों को, तो जो आंसर आएगा, जो वैल्यू आएगी वही टक्कर के बाद भी वैल्यू आएगी। तो बच्चों यही हमें सीखना था आज के नियम में। जल्दी से क्विज करेंगे फिर आगे बढ़ेंगे। सो क्विज का फ़र्स्ट क्वेश्चन ये रहा, न्यूटन के गति के तृतीय नियम के अनुसार क्रिया प्रतिक्रिया के नियम को जो नियम का जो बल होता है वो कैसे लगता है? सोच समझ के आंसर करिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, रॉकेट किसके सिद्धांत पर कार्य करता है?
बच्चों सबसे फ़र्स्ट न्यूटन के गति के तीसरे नियम के अनुसार क्रिया प्रतिक्रिया से जो संबद्ध बल है वो क्या है? बच्चों देखो, जो न्यूटन का थर्ड लॉ है बच्चों क्या कहता है कि जो बल होते हैं वो क्या होते हैं बेटा? हमेशा जो है अलग अलग वस्तुओं पर कार्य करते तो यहाँ लिखा है पहला, हमेशा एक ही वस्तु पर लगे होने चाहिए, गलत है। भिन्न भिन्न वस्तुओं पर लगे हो सकते हैं, कह रहा है। फिर कह रहा है हमेशा भिन्न भिन्न वस्तुओं पर ही लगे होने चाहिए। फिर कह रहा है कि इनका परिमाण बराबर होना ज़रूरी नहीं है, किंतु उनकी दिशा समान तो गलत लिखा हुआ है। कह रहा है भिन्न भिन्न वस्तुओं पर लगे हो सकते हैं। तो बच्चों, सकते वाला बेटा बात है नहीं, लिखा है हमेशा भिन्न भिन्न वस्तुओं पर ही लगे होने चाहिए। बच्चों दिस is true है ना? अगला, कह रहा है रॉकेट किस सिद्धांत पर कार्य करता है? तो बच्चों, रॉकेट जो है संवेग संरक्षण के सिद्धांत पर कार्य करता है। तो बच्चों, हमने आज क्लास में संवेग संरक्षण का नियम समझा, उसे प्रूफ किया। अगली जो क्लास होगी उसमें हम एनसीईआरटी एक्सरसाइज सॉल्व करेंगे। तो बच्चों, मिलते हैं अगली क्लास में क्वेश्चन प्रैक्टिस के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, ख्याल रखिए अपना, बाय बाय।